सब्सक्राइब नहीं करोगे तो मुझसे कैसे मिलोगे?
Hi everyone, welcome back my channel Vineeta Maurya Apni Rasoi. आज मैं आपके साथ आलू चावल के अप्पे की रेसिपी को शेयर करने वाली हूँ। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं आलू और चावल के अप्पे को बनाना।
आलू और चावल का अप्पे बनाने के लिए हमने यहाँ पर 100 ग्राम चावल ले रखा है। चावल को मैंने ओवरनाइट के लिए भिगो दिया था। चावल हमारा बहुत अच्छे से फूल गया है और हमने जितनी मात्रा ली थी चावल की उससे ये ज़्यादा हो गया है। चावल को भिगोने से पहले आप इसे साफ पानी से तीन से चार बार अच्छे से वॉश कर लीजिएगा, क्योंकि चावल में डस्ट होती है जिसका निकलना बहुत ही ज़रूरी है। उसके बाद फिर मैंने यहाँ पर चार उबले हुए आलू ले रखे हैं। आलू को मैंने बॉयल करके इसे मैश कर लिया है। आप चाहें तो इसे कद्दूकस में ग्रेट भी कर सकते हैं। अब हम चावल को पीस लेंगे इस ब्लेंडर जार में डालकर। चावल को हम सूखा नहीं पीसेंगे क्योंकि चावल हार्ड होता है, इसलिए इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे तभी इसको हम पीसेंगे। चावल को अगर पीसने में कठिनाई हो आपको तो इसमें थोड़ा सा पानी डाल लीजिएगा, तभी आसानी से पिसा जाएगा। चावल को देखिए मैंने बहुत अच्छे से पीस लिया है, एकदम फाइन पेस्ट इसका तैयार हो गया है। अब हम चावल में बाकी की सामग्री को भी ऐड कर देते हैं। हम सबसे पहले इसमें डालेंगे मैश किए हुए आलू। हम पूरा आलू इसमें डाल देंगे एक बार में। आलू के डालने के बाद इसमें हम डाल रहे हैं one tablespoon red chilli powder. Red chilli powder आपके स्वाद के अनुसार रहेगा, जैसा तीखा आप पसंद करते हो। वन टेबल स्पून जीरा भी डाल दिया है। वन टेबल स्पून डाल रही हूँ मैं इसमें वाइट सॉल्ट यानी सादा नमक, आपके स्वाद के अनुसार रहेगा। वन टेबल स्पून इसमें जाएगा अब चाट मसाला। आप चाहें तो इसकी जगह पर ड्राई मैंगो पाउडर भी डाल सकते हैं इसको और चटपटा बनाने के लिए। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ हरा धनिया बारीक कटा हुआ। हरा धनिया डालने के बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ कुटी हुई अदरक और ये हरी मिर्च बारीक कटी हुई दो। हरी मिर्च की क्वांटिटी आपके स्वाद के अनुसार रहेगी। और ये गाजर बारीक कटी हुई मैं डाल रही हूँ। आप कोई भी सब्जी डाल सकते हैं इसमें जो आप पसंद करते हो, शिमला मिर्च, बीन्स। अब हम सारी सामग्री को अच्छे से मिक्स कर लेंगे स्पून की हेल्प से इस तरह से चलाते हुए। आप इसमें कोई भी सब्जी डाल सकते हैं, शिमला मिर्च, बीन्स, जिससे ये नाश्ता बहुत ही टेस्टी हो जाएगा और बहुत ही हेल्दी भी। और यहाँ पर मैंने सारी सामग्री को अच्छे से मिक्स कर दिया है चलाते हुए। मुझे अभी ये थोड़ा सा थिक लग रहा है तो मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ इसको पतला करने के लिए। पानी डालने के बाद मैं इसको फिर से मिक्स कर दूँगी चलाते हुए चम्मच से। पानी डालने के बाद मैंने इसे अच्छे से फिर से एक बार मिक्स कर लिया है स्पून से। अब ये बैटर हमारा एकदम परफेक्ट है नाश्ता बनाने के लिए। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी इनो। इनो यहाँ पर मैंने लेमन फ्लेवर में लिया है, आप कोई भी इनो ले सकते हैं इसमें डालने के लिए। मैं पूरा पैकेट एक बार में डाल दूँगी। इनो डालने के बाद इसे हम एक्टिवेट करने के लिए इसमें डालेंगे वन टेबल स्पून पानी।
पानी डालने के बाद इसे हम मिक्स कर लेंगे। इस तरह से हमें इसे एक ही डायरेक्शन में मिक्स करना है, नहीं तो इसके एयर बबल्स डिस्टर्ब हो जाएंगे। अब ये बैटर नाश्ता बनाने के लिए एकदम रेडी है। अप्पे बनाने के लिए मैंने अप्पे पैन को रख दिया है गर्म होने के लिए गैस पे। अप्पे पैन गर्म हो चुका है। अब मैं इसमें डाल दूंगी तेल की कुछ बूंदें। मैं सारे बॉक्स में तेल डाल दूंगी। अब हम डाल देंगे बैटर को जो हमने तैयार करके रखा हुआ है। हम इसमें एक बार में एक ही चम्मच डालेंगे बैटर, ज़्यादा नहीं डालेंगे। ज़्यादा डालने पर ये अभी चावल हमारा फूलेगा तो बैटर हमारा बाहर आ जाएगा और अच्छे से ये सिक नहीं पाएगा, इसलिए इसमें हम एक चम्मच ही डालेंगे। सारे अप्पे बॉक्स में मैंने डाल दिया है बैटर को। अब इसको हम ढककर रख देंगे पाँच मिनट के लिए कुक होने के लिए। लो फ्लेम पर पाँच मिनट बाद इसे हम चेक करेंगे। पाँच मिनट हो चुके हैं। अब हम ढक्कन को हटाकर अप्पे को चेक कर लेते हैं और ये देखिए हमारे अप्पे साइज़ में डबल हो गए हैं। अब इसके ऊपर से भी हम तेल लगा देते हैं। हम तेल एक स्पून से लगाएंगे, आप चाहें तो इसमें ब्रश का भी यूज कर सकते हैं तेल लगाने के लिए। तेल लगाने के बाद इसे हम टर्न कर लेंगे। मैंने सारे अप्पे को तेल से ग्रीस कर दिया है। अब हम इसको टर्न कर लेते हैं। हम इसको स्पून से टर्न करेंगे। इस तरह से देखिए बहुत ही आसानी से ये हो जाता है। और ये देखिए बहुत बढ़िया ये इसका कलर आया है। ये एक साइड से सिक चुका है, कितना बढ़िया इसका गोल्डन कलर आया है। इसी तरह से हम बाकी के अप्पे भी अपने पलट लेंगे। अगर आपके पास चावल का आटा हो तो आप चावल के आटे का इस्तेमाल कीजिएगा इस नाश्ते को बनाने के लिए, तब आपको चावल को भिगा कर पीसने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। मेरे पास चावल का आटा नहीं था, इसलिए मैंने चावल को पीस कर इसमें यूज किया इस नाश्ते में। और यहाँ पर मैंने सारे अप्पे को पलट दिया है। अब इसको हम एक बार फिर से ढककर रख दे रहे हैं कुक होने के लिए धीमी आंच में। अब हम ढक्कन को हटाकर चेक कर लेते हैं एक बार फिर से अप्पे को। और ये आलू और चावल के अप्पे दोनों साइड से अच्छे से सिक चुके हैं। अब इसको हम एक बार फिर से टर्न कर लेते हैं। आलू और चावल के ये अप्पे अप्पे पैन में बहुत ही आसानी से और बहुत ही कम तेल में ये तैयार हो जाते हैं। अब आप कहेंगे अगर विनीता अप्पे पैन ना हो तब क्या करें? अगर आपके पास अप्पे पैन ना हो तो आप तड़का पैन होता है, तड़का पैन में भी आप बना सकते हैं। अगर आपके पास तड़का पैन भी नहीं है तो आप तवे पर बना सकते हैं, लेकिन तवे पर आप इसे चिल्ले की तरह बनाएंगे। और ये फर्स्ट बैच का आलू चावल का अप्पे बनके तैयार हो चुका है। इसी तरह से हम अपना सेकंड बैच भी तैयार कर लेंगे बनाकर। अप्पे पैन में अब तेल डालने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि इसमें तेल काफ़ी पहले से है, तो हम बैटर को ऐसे ही डाल देंगे और इसको भी हम धीमी आंच में पहले की तरह कुक कर लेंगे। मैं आपको तड़का पैन में भी बनाकर दिखाती हूँ। हम ये तड़का पैन लेंगे और तड़का पैन को अभी हम गर्म होने देंगे। तड़का पैन तो सभी के घर में होता है। अगर आपके पास तड़का पैन भी नहीं है तो आप इसे तवे पर बना सकते हैं चीले की तरह। तड़का पैन हमारा गर्म हो चुका है। अब इसको भी हम तेल से ग्रीस कर दे रहे हैं इस तरह से। अब हम तड़का पैन में भी डाल दे रहे हैं बैटर को इस तरह से। देखिए बैटर को डालने के बाद इसे हम ढककर रख देंगे लो फ्लेम पर कुक होने के लिए ढककर।
अब इसे भी हम ढककर रख देते हैं पाँच मिनट के लिए कुक होने के लिए। और ये देखिए, ये एक साइड से कुक हो चुका है। अब इसे हम नाइफ की हेल्प से टर्न कर लेते हैं इस तरह से। और ये मैंने तड़का पैन के अप्पे को भी टर्न कर लिया है। बहुत बढ़िया गोल्डन कलर इसका आया है। अभी इसे हम दूसरी साइड से भी कुक होने देंगे। और ये हमारा तड़का पैन का अप्पे भी दोनों साइड से सिक चुका है। अब इसे हम अलग कर लेते हैं पैन से। और ये हमारे सारे अप्पे बनके तैयार हो गए हैं। इसे भी हम पैन से अलग कर लेते हैं और एक प्लेट में सर्व कर लेते हैं। और ये बहुत ही टेस्टी, मज़ेदार आलू चावल का अप्पे बनके तैयार है। इसे मैंने नारियल की चटनी के साथ में सर्व किया है। आप इसे किसी भी चटनी के साथ में खाइए, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। आलू चावल के अप्पे का ये वीडियो अगर आप सभी को पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा। साथ ही मेरे second channel Prayag street food को भी सब्सक्राइब करिएगा।
और अपने एक्सपीरियंस मेरे कमेंट सेक्शन में शेयर करें। मैं फिर से मिलती हूँ इसी तरह से अपनी एक नई वीडियो के साथ। Thank you, bye bye.